आज पूर्निमा है, पूर्निमा के दिन भगवाय श्री सत्रनान व्रत की कथा की जाती है जो इस प्रकार है ओम श्री गनेशाय नमा है श्री सत्रनान व्रत कथा पहला अध्याय एक समय नमिशारन ने तीर्थ में शौनकादी 88,000 रिशियों ने श्री सूद जी से पूचा हे प्रभू, इस कल्यूग में वेद विद्य रहित मनुष्यों को प्रभू भक्ति किस प्रकार मिलेगी तथा उनका कैसे उध्धार होगा हे मुनिश्रेष्ट, कोई ऐसा तब कहिए, जिससे थोड़े समय में पुन्ने प्राप्त होवे, तथा मनवांचित फल मिले, ऐसी कथा सुनने की हमारी इच्छा है सर्वशास्त्र ग्याता श्रीसूद जी बोले, हे वैश्नमों में पूज, आप सबने प्राणियों के हित की बात पूछी है, अब मैं उस श्रेष्ट वरत को आप लोगों से कहूँगा, जिस वरत को नारप जी ने लक्ष्मी नैरन भरवान से पूछा था, और लक्ष्मी प निश्यों को अपने कर्मों के अनुसार अनेक दुखों से पीडित देखकर सोचा, किसी यतनके करने से निचे ही प्राणियों के दुखों का नाश हो सकेगा, ऐसे मन में सोचकर, विश्नु लोग को गए, वहाँ श्वेत वर्न और चार भुजाओं वाले देवों के ईश न नहीं है, आप निर्गुन सुरूप, स्रिष्टी के आदी भूत्व, भक्तों के दुखों को नश्ट करने वाले हूँ, आपको मेरा नमस्कार है, नारज जी से इस प्रकार की स्तोति सुनकर विश्नु भगवान बोले, हे मनिश्यों के अपके मन में क्या है, आपका किस काम क लिए आगमन हुआ है, निस संकोच कहें, तब नारज मुनी बोले, मृत्य लोग में सब मनिश्यों जो नेक योनियों में पैदा हुए हैं, अपने अपने कर्मों के त्वारा अनेक प्रकार के दुखों से दुखी हो रहे हैं, हे नात यदि आप मुझ पर दया रखते हो तो बदलाईए कि उन मनिश्यों के सब दुख थोड़े से ही प्रियतन से कैसे दूर हो सकते हैं, शरी विश्नु भगवान जी गोले, ये नारज मनिश्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूछी है, जिस काम के करने से मनिश्य मोह से छूट जाता है, वह मैं कहता हूं सुनो, बहुत पुन्य देने वाला स्वर्ग तथा अमरिक्तियों लोग दोनों में दुरलव एक उत्तम वरत है, आज मैं प्रेमवश होकर तुमसे कहता हूं, शरी सत्ने भगवान का ये वरत अच्छी तरह विदी पूर्व करके मनुश्य दर्ती पर आयू परियं आदी को दूर करने वाला दंधाने को बढ़ाने वाला सुबागे तथा संतान देने वाला ये वरत सब स्थानों पर विजई करने वाला है, भक्ति और शेद्दा के साथ किसी भी दिन मनुश्य श्री सत्ने की प्रातय काल के समय ब्रहमणों और बंदूओं के साथ धरम पर होकर पूजा करे, भक्ति भाव से नेवेद्य केले का फल, शहद, घी, दूद और गेहुं का आटा सवाया लेवे, गेहुं के अभाव में साथी का चूर्ण भी ले सकते हैं और सब अदार्थों को बगवान के अरपन कर देवे, तथा बंदूओं सहित, ब्रहमणों को पर यही मोक्ष का सरल उपाय है, इती श्री सत्य नायन कथा का प्रतम अध्याय संपूर्ण, श्री मन नारायन, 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 लक्ष्मी नारायन, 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 सत्य नारायन, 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 बौल सत्य नारायन, भगवान की जय, दूसरा अध्याय सूद जी बोले बिक्षा के लिए प्रित्वी पर फिरता हूँ हे भगवन यदि आप इससे चुटकारा पाने का कोई उपाय जानते हैं तो किर्पा मुझे बताएं ब्रिद ब्रामन बोला हे वे प्रिसत्रे और भगवन मनवांचित फल देने वाले हैं इसलिए तुम उनका पूजन करो जिसके करने से मुनिश्य सब दुखों से मुक्त हो जाता है ब्रामन को सारा वरत का विधान बतला कर बुड़े ब्रामन का रूप धारन करने वाले सत्रे और भगवन अंतर ध्यान होगे जिस वरत को ब्रिद ब्रामन ने बतलाया है उसको मैं करूँगा यह निश्चे करने पर उसे रात में नीन भी नहीं आई वह सवेरे उठकर सत्रे और भगवन के वरत का निश्चे कर बिखशा के लिए चला उस दिन उसको बिखशा में वहुसा धन मिला जिससे बंदू-बंदूबा के साथ उसने सत्रे और भगवन का वरत किया इसके करने से वह ब्रामन सब दुखों से चूट कर अनेक प्रकार की संबत्यों से युक्त हुगा उस समय से वह ब्रामन हर मा से वरत करने लगा इस तरह सतने भगवान के वरत का उजोब करेगा वे मनुश्य सब दुखों से छूट जाएगा इस तरह नारजी से सतने भगवान का कहा हुआ वरत ये मैंने तुम से कहा हे विपरो अब मैं और क्या कहूं बिशी बोले इस वरत को किया है वे हम सब सुनना चाहते है इसके लिए हमारे मन में जग्यासा है सूद जी बोले इस जिस ने इस वरत को किया है वे सब सुनो एक समय वे बरहमन धन और अश्वरे के अनुसार बंदू-बंदू के साथ वरत करने को तयार हुआ उसी समय एक लकड़ी बेचने वाला बुड़ा आदमी आया और बाहर लकड़ीयों को रखकर बाहमन के पास मकान में गया प्राप्यास से दुखी लकड़ारा उनको वरत करते देखकर बाहमन को नमसकार करने लगा आप यह क्या कर रहे हैं? इसके करने से क्या फ़ल मिलता है? कृपा करके मुझे बताईए बरहमन ने कहा सब मनों कामनाओं को पूरा करने वाला ये सतनरद भगळवान का वरत है इसकी कृपा से ही मेरे हाँ धंदान 네 आदी की व्रिद्धी हुई है ब्राहमन से इस प्रवत के बारे में जानकर लकड़हरा बहुत प्रसंद हुआ चलनाम लित ले और प्रसाथ खाने के बाद अपने घर को गया अगले दिन लकड़हरे ने अपने मन में इस प्रकार का सकल्प किया कि आज ग्राम में लकड़ी बेचने से जो धन मिलेगा उसी से सतने रन देव का उत्तम वरत करूँगा यह मन में विचार कर वे बुड़ा आदमी लकड़ी आपने सिर पर रखकर जिस नगर में धनवान लोग रहते थे ऐसे संदर नगर में गया उस दिन उस वहाँ उसे उन लकड़ीयों का दाम पहले दिनों से चोगुना मिला तवह बुड़ा लकड़ा दाम ले और अती प्रसन होकर पके केले शकर घी दूद देहीं और गेंगों का चुड़न इत्या दी सतने भगवान के वरत की कुल समगरियों को लेकर अपने घर गया फिर उसने अपने भाईयों के को बुलाकर विदी के साथ भगवान का पूज़न और वरत किया उस वुरत के प्रभाव से वे बुड़ा लकड़ारा दनपुत रादी से युक्त हुआ और संसार के समस्त सुख भोग कर वैकुंट को चला गया इती श्री सत्नेयन कथा का द्वितिय अध्याय संपूर्ण लक्ष्मी नारायन नारायन सत्य नारायन नारायन वो सत्य नारायन भगवान की जै तीसरा ध्याय सूध जी बोले हेश रेश्ट मुनियों अब आगे की ख़ता कहता हूं सुनो पहले समय में उलका मुख नाम का एक बुद्धिमान राजा रहता था वह सकते वक्ता और जितेंद्रिय था प्रति दिन देवस्तानों पर जाता था गरीबों को धन दे कर उनके कष्ट तूर करता था उसकी पतनी कमल के समान मुख वाली और सदी साधवी थी पुद्र प्राप्ति के लिए बदर श्री ला नदी के तट पर उन दोनों ने श्री सतरान भगवान का वरत किया उस समय में वहाँ एक साधू नमक वहिश आया उसके पास विपार के लिए बहुत सा धन था वहनाओ को किनारे पर ठहरा कर राजा के पास आगया और राजा को वरत करते हुए देखकर विने के साथ पूछने लगा हे राजन भक्ति उप्चित से आप यह क्या कर रहें मेरी स नसार इस वरत को करूंगा मेरे भी कोई संतान नहीं है मुझे विश्वास है कि इस वरत के करने से निश्चे ही होगी राजा से विधान सुन फ्या पार से निवृत से नवरित हो वेए आनंद के साथ अपने घर को गया साधू ने अपनी इस तρι को संतान को सुनाया और रंक कि जब मेरे संतान होगी तब मैं इस व्रत को करूँगा। सादू ने ऐसे वचन अपनी इस्त्री लीलावती से कहे। एक दिन उसकी इस्त्री लीलावती पती के साथ अनंदित हो संसारिक धर्म में प्रवित्त होकर सतने भगवान की कृपा से गर्वती हो गई। तथा दस्वे महीने में उसके एक संदर कन्या का जनम हुआ। दिनों दिन वहे कन्या इस तरह बढ़ने लगी जैसे शुक्त पक्ष का चंद्रमा बढ़ता है। कन्या का नाम कलावती रिखा गया। तब लिलावती ने मीठे शब्दों में अपने पती से कहा कि जो आपने संकल्प किया था कि भगवान का वरत करूआ अब आप उसे करिए। सादू बोला हेपर ये इसके विवहापर करूआ। इस प्रकार अपनी पत्नी को आशवासन देकर वहे नगर को गया। कलावती पित्री ग्रह में वृद्धी को प्राप्त हो गई। सादू ने जब नगर में सक्यों के साथ अपनी पत्री को देखा तो तुरंट दूद बुला कर कहा कि पत्री के वास्ते को इस सुयोग के वर देखकर लाओ। सादू की आगया पाकर दूद कंचन नगर गया तब श्री सत्रायन भगवान प्रोदित हो गए और सादू को श्राप दिया कि तुम्हें दारों दुख प्राप्त होगा अपने कारे में कुशल सादू वैशे अपने जामाता सहीत समुद्र के समीब स्थित रतनपुर नगर में गया और वहां दोनों ससर जमाई चंद जब दूतों ने उस सादू वैशे के पास राजा के धन को रखा देखा तो वे दोनों को बांद कर वहां ले गए और राजा के समीब जाकर बोले ए राजन यह दो चोर हम पकड़ कर लाए हैं देखकर आगया दीजिए तब राजा की आगया से उनको ठोर कारावास में डाल जित होकर अन के चिंता में कलावती एक ब्रामन के घर गई वहां उसने सत्रेण बहुत होते देखा फिर कथा सुनी तथा प्रसाद ग्रेंड कर घर को आई माता ने कलावाती से कहा है पुत्री अब तक कहा रही वा तेरे मन में क्या है कलावाती बोली हे माता मैंने एक ब्राह्मन के घर में श्री सत्राइन भगवान का वरत होते देखा है करन्या के बज़न सुनकर लीलावती भगवान के पूजन की तयारी करने लगी लिलावती ने परिवार और बंधों सहीत श्री सतने भगवान का पूजन किया और वर मांगा कि मेरे पती और दमाद शीगर घर आ जाए साथ ही प्राखना की कि हम सब का अप राध किशमा करो सतने भगवान इस वरत से संतुष्ट हो गए और राजा चंदर गेतु को स्वपन में दर्शन दे कर कहा हे राजन जिन दोनों वैशियों को तुमने बंदी बना रखा है वे निर्दोश हैं उन्हें प्राते ही छोड़ दो उनका सब धन जो तुमने ग्रहन किया है लटा दो नहीं तो मैं तेरा धन राज्य पुत्रादी सब नश्ट कर दूँगा राजा से ऐसे वच्चन कहकर भगवान अंतर ध्यान हो गए प्राते काल राजा चंदर केतु ने सभा में अपना स्वपन सुनाया फिर दोनों बनिक पत्रों को कैद से मुक्त कर सभा में बुलाया दोनों ने आता ही राजा को नमस्कार किया राजा मीठे वच्चनों से बोला ये महान भवो तुम्हें भावी वच्च ऐसा कठी दुख फ्राब्त हुआ है अब तुम्हें कोई भै नहीं है ऐसा कहकर राजा ने उनको नए नए वस्त्रा भूशन पहनवाए तथा उनका जितना अधन लिया था उससे दुगना अधन देकर आदर सहीत विदा किया दोनों वैशे अपने घर की ओर चल दिये इती श्री सत्रेन गथा का तृतिया ध्याय संपूरा वैशे ने मंगलाचार करके यात्रा आरम की और अपने नगर की ओर चला उनके थोड़ी दूर निकलने पर दंडी वेशधारी सत्रेन ने उनसे पूछा ये सादू तेरी नाव में क्या है अभवानी वनी खंसता हुआ बोला ये दंडी आप क्यों पूछते हैं क्या धनलेने की इच्छा है बेरी नाव में तो बेल और पत्ते भरे हैं वैशे का कठोर बचन सुनकर भगवान ने कहा तुम्हारा बचन सत्य हो दंडी ऐसा कहकर वहां से दूर चले गए और कुछ दूर जाकर समुद्र के किनारे बैठ गए दंडी के जाने पर वैशे ने नित्य क्रिया करने के बाद नाव को उची उठी देखकर अचंबा किया और फिर नाव में बेल पत्ते आदी देखकर मूर्चित होकर जमीन पर गिर पड़ा फिर मूर्चा खुलने पर अतियंत शोक पकट करने लगा है भगवन आपकी माया से मोहित ब्रम्मा आदी भी आपके रूप को नहीं जानते तब मैं ज्यानी कैसे जान सकता हूँ आप प्रसन्न होए मैं समर्थ के अनुसार आपकी पूजा करूँगा मेरी रक्षा करो और पहले के समान मेरी नौका में धन भर दो उसके भक्ती वचन सुनकर भगवान प्रसन्न होकर उसकी इच्छान सर वर देकर अंतर ध्यान हो गए तब उन्होंने नाओ पर आकर आकर देखा कि नाओ धन से परिपूर्ण है फिर वह भगवान सत्र नरंड का पूजन कर साथियों सहीत अपने नगर को चला जब अपने नगर के निकट पहुँचा तब दूद को घर भेजा दूद ने साधू के घर जाकर उसकी इस्त्री को नमसकार कर यह कहा कि साधू अपने दमाद सहीत इस नगर के समीप आ गए है ऐसा वचन सुन साधू की इस्त्री ने बड़े हर्ष के साथ सत्य देव का पू कर उसके पती को नाउसाहित पानी में डूबो दिया कलावती अपने पती को ना देखते कर रोती हुई जमीन पर गिर गई इस तरह नौका को डूबा हुआ तदा कन्या को रोता हुआ देखकर साधू दुखित होकर बोला यह प्रभू मुझ से या मेरे परिवार से जो भू अवश्य मिलेगा ऐसी आकाश मानी सुनकर कलावती ने घर पहुंचकर प्रसाद घाया फिर आकर पती के दर्शन किये तत्वश्चात साधू ने बंदू वानो सहीद सत्य देव भगवान का विरिपूर्वक पूजन किया उस दिन से वह प्रत्येक पुरुणी मा को सत्नयन भगवान का पूजन करने लगा फिर इस लोग का सुक भोकर अंत में स्वर्ग लोग को गया इति श्री सत्नयन कथा का चौथा ध्याए संपुर्ण श्री मन नारायन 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 वो सत्नयन भगवान की जै पांचवां अध्याए श्री सूद जी बोले हे रिशियो मैं एक और खताय कहता हूं सुनो प्रजा पालन में लीद तुम भज नाम का एक राजा था उसने भी भगवान का प्रसाद त्याग कर बहुत दुख पाया एक समय वन में जाकर वन ने प्रश्रों को मारकर अपनी सुन्दर नगरी को चला गया वहां उसने अपना सब कुछ नष्ट पाया तो वह जान गया गया यह सब भगवान नहीं किया है तब वह उसी स्थान पर दुख वालाओं के समीद गया और विदी पूरवक पूजन कर प्रसाद खाया तो सत्य देव की क्रिपा से जैसा पहले था वैसा हो गया फिर दीर काल तक सुक भोग कर मरने पर स्वग लोग को गया जो मनुष्य इस परम दुरलव वरत को करेगा भगवान के क्रिपा से उसे दंद्याने की प्राप्ति होगी निर्धन धनी और बंदी बंधन से मुक्त होकर निर्वे हो जाता है संतान हिनो ने सुदामा का जन्म लेकर मोक्ष को पाया उलका मुक नाम का राजा दशरत होकर वैकुंट को प्राप्त हुआ सादू नाम के वैशे ने मोर्धवज बनकर अपने पुत्र को आरे से चीर कर मोक्ष को प्राप्त किया महाराज तुंग भज स्वयम हो मनु हुए उन्होंने बहुत से लोगों को भगवान की भक्ते में लीन कर स्वयम मोक्ष पराप्त किया लकड़ हारा भील अगले जनम में गुह नामक निशाद राजा हुआ जिसने भगवान राम के चरनों की सेवा कर मोक्ष पराप्त किया इती श्री सतनायन कता का पांच्वाँ ध्याई सम्कू ओल सत्य नारायन भगवान की जै श्री सत्य नारायन जी की आरती ओम जै लक्ष्मी रमना रत्न जडित सिंहासन अद भुत्च विराजे प्रभु अद भुत्च विराजे नारद करत निरंतर नारद करत निरंतर गंटा धनी बाजे ओम जै लक्ष्मी रमना प्रकट भय कली कारन द्विज को दर्ष दियो बूडो ब्रामन बनकर बूडो ब्रामन बनकर कंचन मेल कियो ओम जै लक्ष्मी रमना दुर्बल भील कठारो इन पर कृपकरी ब्रभु इन पर कृपकरी चंद्र चूड एक राजा चंद्र चूड एक राजा तिन की विपतिहरी ओम जै लक्ष्मी रमना वैश्य मनोरत पायो श्रद्धात अज दिनी सोफल भोग्यो प्रभुजी फिर स्तोति कीनी ओम जै लक्ष्मी रमना भाव भक्ति के कारण छिन छिन रूप धर्यो श्रद्धात अधारन कीनी तिन के काज जर्यो ओम जै लक्ष्मी रमना ग्वाल बाल संग राजा वन में भक्ति करी बनवांचित फल दीनो दीन देन दयाल हरी ओम जये लक्ष्मी रमना, चड़त प्रसाद सवाया, कदली फल मेवा, रभु कदली फल मेवा, धूप दीप तुलसी से, राजी सत्य देवा, ओम जये लक्ष्मी रमना, श्री सत्य नरायन जी की आरती जो कोई नर गावे, प्रहु प्रेम सहित गावे, कहत शिवानन्द स्वामी, कहत अरी हर स्वामी, मनुवांचित फल पावे, ओम जये लक्ष्मी रमना, जये लक्ष्मी रमना, स्वम जये लक्ष्मी रमना, सत्य नारायन स्वामी, सत्य नारायन स जन पातत हरना, ओम जय लक्ष्मी रमना, वो सत्न रर्ण भगवान की जय।